हां जी दोस्तों वेलकम स्वागता तो अड़ा स्टेडीशिप यूट्यूब चैनल ते आज दी इस वीडियो दे रहीं अप्रेंट्शिप लाइनमेन ट्रेड दे विच जो अग्जाम होया सी अप्रेंट्शिप दी सेलेक्शन दे वासे कैंडिडेट्स दा अग्जाम सी गया किस लेवल दे कॉस्चन है जीड़े ओ अग्जाम दे विच चा सकते हैं और वाड़े असिस्टेंट लाइनमेन अग्जाम दे लई और तो अनू कॉस्चन दे लेवल तो अड़ा त्यारी दी प्रेपरेशन दे जीड़े बेस हो भी बनेगा सो अप पूरा सौ कॉस्चन है ज इतन फेज स्प्लाई सिस्टम दे किसे भी दो फेज विच वोल्टेज नू की कहा जानदा है सो थ्री फेज स्प्लाई सिस्टम दे विच किसे भी दो फेज दे विच कार जेडी वोल्टेज हों दिया है दो फेज दी वोल्टेज नू अपमा बोल दे हैं लाइन वोल्टेज तो इदा correct answer है line voltage question दूज्जा है three phase star connected system phase voltage अधे line voltage विच कार की स्वांद है line voltage थे phase voltage की स्वांद होंद है three phase star connected system विच है इदली तुसी star connection ते delta connection ते सारे relations आओ तुसी कर लाने है voltage करेंट दे relationship दे सो इते अपने question किता है कि phase voltage से line voltage दा की relation होंद है तो इदे चे correct answer है line voltage VL ब्रबर है under root three times of phase voltage phase voltage दी under root three गुना होंद है line voltage जड़ी star connected system दे विच है सो इदा correct answer है C next third question है five s श्रख्यातार ना विच सेरी दा की अर्थ है S-E-I-R-I सेरी दा की अर्थ है five s formula है एदले सेरी दा मतलब है sort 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 जड़ा जपान दा formula है तुसी revision कर लेनी है theory दे विचों और five s दा आरना दे विच सेरी दा अर्थ है sort sort दा question सी जड़ा answer है ओ साही उत्तर है question चौता है सिद्धी तारा जिस्टम पर डीसी स्प्लाई बोल देया direct current सिद्धी तारा दा शक्ती गुनाक power factor हमेशा डैश हुंदा है किन्ना हुंदा है एक हुंदा है पावर एफेक्ट्रेड डीसी स्प्लाई सिस्टम देच ओ एक हुंदा है तो नेक्स्ट पंजमा question है what is the voltage across resistance R3 if V is equal to 220 volt value of R1 is 36 ohm R2 is 40 ohm R3 is 60 ohm R4 is 50 ohm के voltage supply voltage 200 V volt है दिते हुए circuit देविच R1, R2, R3 दी value तो अनुद दिती होई है और R4 दी value दिती है सिर्फ तुसी calculate करना है के voltage है जड़ी R3 resistance दे across किन्नी value होगी तो R2 ते R3 पहला parallel दे विच है और parallel दे विच combination equivalent resistance calculate कर लना है फिर इदा parallel equivalent है R1 ते R4 दे series दे विच फिर इदी calculation ohms law दे accordingly कर लना है V is equals to IR सो अपनो VE एजड़ा I ते R दा product एजड़ा मिलेगा 48 volt साथ सी एदा correct answer एजड़ा 48 volt अड़ ताली volt एदा सही उत्र है B option next what is the name of the given figure दिते हुए चितर दा नाम की है तो यह तो अनुसार है नो almost पता होना के नन उपा हत्थ दे दिस्ताने बोल देया हत्थ दे दिस्ताने जा English ते विच hand gloves बोल देया तो यह चितर है जड़ा हत्थ दे दिस्ताने आदा B option है जड़ी हो सही उत्र हाँ दा अगला question सात्त में है एक conductor दा प्रती रोद ओदों बदद है जड़ों A option है इसदी लबाई करओस सेक्शन के यतरफल बदा आय जांदा है इसदी लबाई कटाता ही जांदी है इस दे क्रॉस सेक्शन के तरफल नो बदा आया जान दा है इस दी लंबाई बदा आया जान दी है ताक किसे भी कंड़क्टर दा चालक दा प्रतिरो दा रिजिस्टेंस है उदा फॉर्मॉला तो अनुसारे नो जाद होना चाहिए दा है आर इस डिरेक्टली प्रपोर्शनल टू रो एल अपॉन ए सो डिरेक्टली प्रपोर्शनल हुंदा है रिजिस्टेंस है जड़ा लेंथ अफ दा कंड़क्टर लंबाई देनल सिद्धे नुपाद दे विच होनदा है और एरिया अफ क्रॉस सेक्षन दे उल्टे नुपाद दे विच होनदा है ता इत्थे लाइन इत्थे तो अनुसारे लिखिया के कंड़क्टर दा प्रती रोद ओदों बाद है जदो सो डी ऑप्षन दा सही उत्र है जदो इस दी लंबाई बदा आई जान दी है क्योंकि लंबाई देनल प्रती रोद आईडा सिद्धे नुपाद दे विच होनदा है तो इस फॉर्मूले तो दा उत्तर डी सही उत्र है आगला क्वास्टन आठ्ट में है निए पोटेंशील डिफ्रेंश चने सबस्क्रत करतों दास्य छाएं आप्षन को डिच चार दीफ्रेंश नुपादः जांत्र है वरतों कर सकतिते हैं एन लिशनेया सब्सक्राइब सेर सारे लोड़ कुंअ धिंड राए भी सर्क्राइब बरने केड़े लोड दे विच जीड़ाग क्रण्ट है ओपन सरकुट सो क्रण्ट है एओ सीरीज सरक्ट दे विक सेम रहना है और वॉल्टे से ड़ाईड हों दिया पर पैरलल दे विच वोल्टेज सारे इत्पे तो आनू पुछ आ केड़े सरक्ट दे विच सारे लोडना विच ता रहा है जड़ी करंट है एक को जा रहें दा ता इदा सही उत्तरा जेगा सीरी सरक्ट सु इदली तुसी सीरी से पारलल सरक्ट दी थी तुरी जड़ी डिटेल दे विच कर लेनी है ग्यार मा है, चेंज कर साक्डें रिजिस्टेंस दी वेल говорить तो यह साई उत्र है यह डा clocks आ ये शाधिक दिस्टे मिदी बरकिंग वोल्टे दा मान की है तो इंडियन electricity rules दे अकॉर्डिंग ली क्रे लू देश ली जडी AC स्प्लाई वर्ती हैं दिया है, domestic purpose ली जडी स्प्लाई वर्ती हैं दिया है, ओधी voltage किन्नी वेल्य हुन दिया है, सो यह है 240V and 415V, सो single phase 240V, three phase 415V स्प्लाई है जडी Indian electricity rules दे अकॉर्डिंग करे लू बर्तों ली बर्ती हैं दिया है, question 13, the conductor material used for transmission and distribution of electrical power should have, के जड़ा बीजली दी बर्तों, transmission दे ले और distribution दे ले, बंड दे ले जड़ा electrical, electric conductor जड़ा बर्ते हैं दे, ओधे ले जड़ा चालक है, ओगी होना चाहिंदा है, हाई resistance होना चाहिंदा है, नहीं होना चाहिंदा, काट तो काट resistance होएगा, तब अब तब अब पावर ट्रांसफर होएगी, low dielectric strength नहीं होनी चाहिंदी, एवी एदा सही उत्तनी है, high specific gravity, एवी एदा सही उत्तनी है, high tensile strength है भी उत्तर है, उत्तनी होनी चाहिंदी है, आगला क्वस्चन है की किता जाना चाहिंदा है, जदो एक plate electrode प्रति रोध लोड़ी दे मान तो बद है, so what should be done when the resistance of one plate electrode is higher than the required value, जदो लोड़ी दी value तो लोड़ी दी कीमत तो, plate electrode दा रिजिस्टेंस जड़ा बद आजे, तो उस केस देविच और स्तिती देविच की करना जाहिंदा है, दो जान दो तो बद प्रिथवी, अर्थ प्लेटन एडियां सुमान अंतर जोड़ियां जड़ियां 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 चाहिंदी है, so इदा D.E. उत्तर है, जड़ो सही है, अर्थिंग वाले टॉपिक देविच देविच तो अने दी डिटेल मिल जानी है, पंदर मा कॉस्चन है, एलेक्टिकल असी स्प्लाइग दे, प्राइमरी ट्रांस्मिशन ली, केड़ी ट्रांस्मिशन पर नाडी नो तरजी दिती जान दियां, सो जड़ो जनरेट होगी पाबर, जनरेशन तो बाद जड़ी इमिडेटली ट्रांस्मिशन लाइन्स हों दियां, उन्हों बोल दियां, प्राइमरी ट्रांस्मिशन लाइन्स, सो प्राइमरी ट्रांसमीशन दे लिग एटी सॉप्लाइव स्टम हुड़ा यूज कर देयं बर्त देबावाहँ कर देबावा है थ्री फेज, थ्री वायर सिस्टम, सो तिन फेज, तिन तार पर नाड़ी, बी ऐ अप्शन है जड़ा, सही उत्र है, सोल मा क्वास्चन है, एक तिन फेज, स्टार कुनेक्टर तोलित लोड विच न्यूटरल कंड़क्टर विच हुंदी है, किनना करंट हुंदा है, फेज वोल करनट फ्लो करता है, तो यदि सी ऑप्शन है, उसा ही उत्राएगा, फेज ते स्टार कुनेक्टर लोड वाला जड़ा टॉपिक हुंदा पढ़ लेना है, एक एसी सरक्ट विच जेकर करंट वोल्टेज तो नबबे डिगरी पाशड रही है, ता सरक्ट नूँ डैश सरक्ट कहा जानदा है, ता एदेले तुसी एसी सरक्ट वाला एसी स्प्लाई सिस्टम वाला जड़ा लैगिंग वोल्ट लैगिंग पावर फेक्टर लीडिंग पावर फेक्टर या इन फेज जड़ी वोल्टेज ते करंट वाला टॉपिक हाँ पालना है, रिजिस्टेव लोड पालना है, तो आपनों पूछा के करंट वोल्टेज तो नबे डिगरी पाश्ट रहा ता सरक्ट नू केड़ा सरक्ट केहा जानदा है, प्योरली इंड़क्टिव लोड ओधो आपन कहने है, तो प्योरली इंड़क्टिव लोड अजेगा तो आधास्तन सही थे, अठारमा लोड जुडे आधाया, कहा जानदा है, कि तो वाइंडिंग ट्रांस्फ़र्मर देविच जेड़ी वाइंडिंग देना, लोड कनेक्ट कीता है यंदे, उस वाइंडिंग की नाम है, उन्नों बोल दिया, सकेंडरी वाइंडिंग, एक प्राइमरी वाइंडिंग, जेड़ी तो आउस अब कर दो नाम दिता है है अब्राइमरी वाइंडिंग जडि वाइंडिंग दूँं लोड कर दोड कनेक्थ कीता है तो पतार जडियों सहीुत्त रहे तो अगला उन्नीमा क्वाइस्टन है जो कर एक्म में यह जटला चिन है, तो एम मिट्र दी रेंज डैस है, तो अपनू चेन देता हो मिली computer दी ए loro चाहले लाइन मतलब मिली computer the wix of evil understood्यके जाइब्य वालज सब्सक्राइब करेंग में THAT सब्सक्राइब्यक सब्सक्राइब ने सिबंध मियक उप्शन करते लीद की सब्सक्राइब दो सो वोल्ट है अते वैंड वाली ता रहा दो एंपीर है जेकर लागू किती वोल्टेज नुटा इसो वोल्ट तक बदा आ जन्द है ता उसे सरक्रती ता राकिननी होवेगी ता इदे बिच पहलना रिजिस्टेंस कैलकुलेट करना है ओम्स लौ दे फॉर्मूले दे अकॉर सब्सक्राइब तो पॉइंट फाइव एंपीर इदा सही अंसरा आएगा सो ओम्स लौ दे सिंपल नेमेरिकल है तुसी हो प्रैक्टिस कर लेने हैं नेक्स्ट कोस्टन है ओम्स दे निजम दे कथन दे उनसार सरक्ट विच तारा डैश दे सिद्धन पाती होंदी है तो वोल् नानिक्ट लेने हो चहले सिद्धन पात दे ऊओम्स दे निजम्स दे नुसार से उप्षन ञैंगा Sug कोस्टन है एकक एसी liberal सरकट विच डैश चल दी है ऐसी सबावा वोल्टेज क्या है कि क्ष चल दिया या तारा वोल्टे मैं ज mache चल दिया जा टारा वोल्टे में थै rough каких टीए कि अधिक पेस्टिव सर्कृट इनक्टिव रिजिस्टिव सर्कृट जदो अपए सी सप्लाई दे विच कुनेक्ट कर देऊं तो इसी सप्लाई देविच वोल्टेज टेक्रंट दा रलेशन्शिप्स बंद केमें दा बंद वाली थी तो नूर मिले गा है किसे भी तरह दा कॉ पुछ सकते हैं इसी इंड़ेक्टिव सरक्ट विच जा एसी रिजिस्टिव सरक्ट विच पूछ साथ यह के लिए जड़ी पैरमीटर है जड़ी क्वांटिटी है वोल्टेज दी अग्गे चल दिया जा पिछे भी लिखा जासाथ है कि पिछे चल दिया सो चंगी तरह है टॉ और च्मस्तr माप दें तार्थ घेशटेंश डेस्टाइस्ट विच इंड़ी क्यूच में ने जान ऐजाए लेक्टिकल पोटेंशल तरथ जा न हूँच आ आंड़ी टॉपिक का धी स्विच ऑन्त बिचान दित्यस अलंदमिलेगी करा निजंम दह में ऐसा शनल है काइक प बांद लूप विच लागू टार्मिनल वोल्टेज भी उस लूप विच वोल्टेज ड्रॉप दे जोड दे बरबर है सो एक रिच्छ अप्स करंट लोग रिच्छ वोल्टेज लोग है जड़े उनना दे विच तो आनो एदे अंसर क्वास्चन मेलनेगे सो केड नेजम दे विच जड़ी कलोजड लूप है जा क्लोजड सरकुट हाओ दे विच जड़ी टोटल अप्लाइञ कितेंगी तर्मिनल वोल्टेज बनेडेज बिलाफ्स हो रही है तो टोटल दे जोड़े बरबर हुंदा है क्यर्चा इतने VOLTEST LAW किए अपिए कहने com ay क्यों किर्चाफ WILLIAMS फिल्टेज दे वोल्टेज ने जिल्ञ बिशा है कुर्चा एप आप्षाप दा सब्सक्राज अक्या हरा है घुड़ी मा मनाही दे चेन दा की अर्थ है । मेंनिंग ओस्ट प्रभिएशन साइन सब्सक्राइब करना चाहिए नहीं करना चाहिए नेक्स्ट थार्म स्मोकिंग विलांग्स तो विच टाइप सब्सक्राइब करके श्युक्राइब करना चाहिए नहीं स्वाइब करना चाहिए नियुक्त थे विच टोड़ने श्युक्त तो यह से नितीज्ये वजू चिंग्यारियां नहीं बजा अलईए बरते जानवले जैंतर दानाम की है सो सरक्काट नो जोडzen देलिए जा तोड़दनननों मीनस सरक्ट waippan ळी जा क्लोज स कान देलिवरते तो ए सकाइब आर्ग पार्दा ह Tiere और जडियों चंग्याडी पैदा हुं दिया है बुज़ आया जांदा है फिर उस जङंतर दा की नाम है शर्कट प्रेकर उससे नाम है है शर्कट ब्रेकर सबस्टेशन दे ऊपर वरते है एंद है बी अप्शन सही हुतरा है के खुले सरकट विच सरकट प्रति रोध, इस वजों बने जांदा है खुला सरकट, मतलभ, ओपन सरकट बूबास कर ड बनाद था रियष्टेंस बने जांदा है एक स्केंट विच एक एसी मात्रा द्वारा पूरे किते के चक्रान दी संख्या नूँ डैश कहा जांदा है एक सकेंट विच किन्ने साइकल पूरे किते जान्द या ए सी कॉंटिटी द्वारा किसे भी एसी मात्रा द्वारा वोल्टेज करांट जान फ्रीकॉएंसी, उसनु अपप गोल देया, सो फ्रिक्वेंसी एदा सही उत्र है आवरती के एक स्केंट विच किन्ने साइकल पूरे कीते एसी मातरा द्वारा ता उसनों फ्रिक्वेंसी बोले एंदा एए ऑप्षन एदा सही उत्राएगा अगला कत्ति मा कौस्चन है किसे विजली दे उपकार्न अते सिस्टम देता आत किसे गैर संचाल एक पेंट पूर्जयन विक का तप्रति रोद वाले कंड़क्टर द्वारा प्रित्वी नाल जोडन दिवीदी दानाव की है कि वाट इस नेम ऑफ दा मैथड़ ऑफ कनेक्टिंग नान कंड़क्टिब मेटल बाड़ी पार्स पार्स ओफ एन अलेक्ट्रिक प्रति रोद वाले कंड़क्टर द्वारा किसे गैर संचाल को जड़े मैटल वाड़ी यह नौन मैटल वाड़ी है किसे एक मेंट दी ओनों अर्थ देनल जोडन देली अपा जिड़ा पर सैस यूज कार दें जड़ी वीदी यूज कार दें अनूं अर्थिंग बोल देंग वाले टॉपिक देविचे डेफिनेशन तोन मिलेगी सो यह आफ्शन दा सही उत्र है अर्थिंग इसनों बोले अंदा है बतीमा क्वास्चन है ना विच्चों किस दे प्रति रोद दा तापमान गुणाक रिनात्मक है सो नेगेटेव टेंप्रेचर कॉफिशेंट आफ रि इसिटम से और ओंदा है सो मैचा ए देविच सही उत्र है उत्र है टेंप्रेचर देना रोल तरद टेंप्रेचर मेंस घंडे तरहिक पर किसे ती मेंचेल दा नोन मेंचेल आए डिस्टंस αναफिचे अगला टेंवारा क्वंछस्चन है श स्फी कैनट劍रियों से नर्बड़ मे पब लब मल पाये जगे एक्टेपावर किनीं है से से सिस्टम देविए सिस्टम दिडीच वाज फॉर्मूला होंदाauf वी आई कोस्वाइख थीताで है20152 वोल्टेज में करांट वक्राइख शीता से स्दंदेज्टक हो रहे हैं आट्वाय मोटर इस पावड वाय शिक्स वोल्ट बैटरी एक खट आणा मोटर आज़ी शे वोल्ट बैटरी द्वारा चलाई जान दिया है और इफ दा रिजस्टेंस ऑफ दा मोटर कोई इस फोर पॉइंट फाइव ओम्स फाइंड दा क्रांट द्राउन वाय दा मोटर जेकर कोईलना दा जड़ा मोटर दिया कोईलना ने उदा प्रति रोध चार पॉइंट पांज ओम है ता मोटर द्वारा किन्ना करांट जड़ा ले आजन दा सिस्टम चों स्प्लाई चों वो तुसी कैलकुलेट करना है यह वी ओम्स लोग दे अकॉर्डिंग ली तुसी वी आई आर दा फॉर्मूला जड़ा आई इस इकल्स टू वी वाई आर आजेगा वी दिता हुए आर तो अनु वैली फोर पॉंट फाइज दिती है ता वन पॉंट थ्री एंपीर एदा अंसर आएगा बी उतर आएगा एलेक्ट्रिक प्रेस बिजली ता रादे डैश प्रवा आव दे लए लिए कोदा आण है विजली प्रेस दि जड़ी ओदे चेड़ा प्रवा आवा जड़ा करंट दा वरते हैं दे लए लगला के जड़ेट्रिक करंट दे वेरिएस इफेक्स ने हीटिंग एफेक्ट देच बरते हैं दप्रेस ता ए तो अनु थीवरी देविच ज उसे इस दी वीडियो बखरे तोरते देख सकते हूं छतिमा क्वेश्चन है वाट इस दा मीनिंग ऑफ ता गिवन साइन वोड ये साइन वोड देता हुए इस दा मतलब की है इस दा मतलब है कि बच्चा स्कूल बेक लेक जा रहे है इस दा मतलब अगे स्कूल जोन है ता एंस् सही उत्र होएगा के स्कूल है अपाम देख देया स्कूल जोन है संती में जड़ा प्रशन है किसे व्यक्ति नूँ बिजलाई सप्लाई दे विजलाई संपरक तो दूर के में किता जा सकता है तो किसे आदमी नो अपाँ एलेक्ट्रिक कंटेक्ट दे विच कोई आदमी आ ग आदमी लिजली स्पलाई देना ला संपरक दे विच आ गया तो वनु बख्रा कर सकते हैं सो डी ऑफ्शनाइडी रवड दे दस्तान ने या सुक्की लक्र दी वर्तों करके नूँ वख्रा कर सकते हैं वीट्स्टोंड वरेज डैश दा मालबल नहीं किती हैं दिया वीट्स् विच तुरी दे विच तुसी पूरा पढ़ले नहीं और अधा प्रिंसिपल काम का अंदसना आत भी पाढ़ले नहीं एक डीसी स्पलाई दी आवरती फ्रिक्वेंसी किन्नी हुं दिया सो डीसी दे विच किसे तरह दा कोई चेंज नहीं हुंदा ठीक है टाइम दे नाला विच दुरी कनवर्टर टुदीसी थुरू डैस एजनो डैस नहीं सानी नाल डीसी विच बदले आ जा सागधे एजने अपा केड़े जांतर दे नाला डीसी स्पलाई दे विच अनवर्ट कर सकते आँ हैं तो रेक्टिफायर दे नहीं अपा एसी तो डीसी दे विच सब्सक्राइब निए तर बाद दियों किती है तो जबंक्टर दे लंबाई दुगनी किती है ता क्रॉस्एक्षन था किता है तो फिर नतीज्जा प्रतिरोद किन्ना होगा जो ए ऐ शिद्धे तौर थे लंबाई देना अगा नेदा रिजिस्टेंस जड़ा बादा जाका उट और उल्टेन पाद देविच क्रोस सक्ष्ण जेडाँ अधा एरिया है क्षित्रफल है कन्डॉक्टर दा उल्टेन पाद देविच वद्धधा कर देगा सो लंबाई दुग नी किते जांदी है और cross section area अधा किता है तो R बरबर है rho L upon A उसे formula तो C value पूट करके है चार गुणा जड़ा होदे resistance है प्रती रोदे जड़ा होदा बाद जावेगा ज़े लंबाई दुग नी कर देने है और उनने की रेशद विच cross section area अधा किता है तो resistance होदा चार गुणा बाद हो जावेगा C option सही उत्तर है next है प्रेरिक reactance दी एकाई की है एकस एल लेदा साइन है प्रेरिक inductive reactance ये capacitive reactance होवे तो XC होदा साइन होएगा अधी एकाई भी सेम प्रती रोध बाली है प्रती रोध ही हुंदा है inductive reactance ये capacitive reactance ओधी एकाई ओम ही होएगी ता ओम एदा D option है जड़ा सही उत्तर है और अगला question है चताली मा दूशित हवादे सारा ही अंदर लए जान तो होण बाले नुकसान तो बचाली केड़ा PPE वरत किसे आदमी दी सुरख्या देली जड़ा सुरख्या जंतर बरते जान देया ओदेले दूशित हवा सारा ही अंदर जान तो रोकनी है ओदे नुकसान तो बचा देली केड़ा PPE बरते यंदा है ओ है respiratory protective equipment थाट श्ड़ा मोझन है उस गहिता है उच्व रखी कार ने बरतना चाहिए 85 क्राश्जन है उच्छाबरती颜्वार्ति हिलेखोटी हाई फ्रेक्वेंसी जड़े Transformers किसम दे कोर दी बरतों बीले सब्सक्राइब करने केड़ी कोर वर्तियां दिया किस तरह दी बंतर हों दिया है इक बादल दी बादलमी तारा क्रांट दी सिर्फ कंडॉक्टर दी सता दे नेड़े के इंदर तहों दी परविर्तिनु की कहा जांदा है संताली मा क्वेस्टन है इक आणालोग मा अपनवाले जैंतर विच पॉइंटर दे मेकानिकल जीरो नूँ डैश द्वारा समाजो जित जाएड़्यास्ट कहा जाएं किता जा सगधा है आपनों डियास्ट कर सकते हैं ओदे लिए एक्स्टार्नल स्कृण डियास्ट्मेंट देती हुं दिया है जडा एनलोग मेरिंग इंस्तुमेंट आप डिजितल नहीं है लोग है ओदिन ओदे लिए मेकैनिकल जीरो है जडी पॉइंटर दी ओपार रिएस्ट कर सकते हैं बारों एक स्क्रिव जड़ा एक्स्टर्नल स्क्रिव डिएस्टमेंट पॉइंट ओधा उपर दितता हूं दे विलकुल ओदे फेस दे ओपर उथो तुसी एडियास्ट कर सा दे हैं दी ओप्षोन किटे किटे किती हैं टांग टैस्टर दिविए ओटो ट्रांसफ़र्मर डिमारिय।द फ्रिक्वेंसी मींट्र थे लिएज स्ट्री dire कि तुहाः टग टैस्टर जडिए एड होड़ा एडा जुण टांग टेस्ट दे विच्छ च्टी दी बर्तोगी ती यह अगला क्वास्चन है एक 3-phase star connected संतोलित लोड़ दी उधासीन या neutral तार विच क्रांट डैश हुनदी है 3-phase star connected संतोलित लोड़ दे विच्छ जड़ा क्रांट होंदा है वो 0 होंदा है सो ए अफ्षन है जड़ा सही उत्र है next एक AC सरक्ट विच प्रतिक रेया शील शक्ति दी एकाई की है unit of reactive power reactive power दे unit ने जड़े ओं के वी अर देना नोट कर देया पास ए अफ्षन है जड़ा सही उत्र है के वी अर AC सरक्ट विच प्रतिक रेया शील शक्ति है जड़ी ओधी एकाई मापन दीकाई ओधी के वी ए आर है सो ए उप्षन सही होगा active power reactive power बड़ा तुसी topic पढ़ लेने सो रख्याता आरना विच 5S दा सही करम केड़ा है सो उस रख्याता आरना जड़ी safety concept है जड़ा ओधे विच 5S दा formula है ओधे विच सही जड़ा करम है सही order की है ओपहले वाला है sort पहला sorting करनी है फिर set in order order दे विच रखना है shine फिर standardized फिर sustain ए पांच जड़ी options ने तुसी बखो बख्रे भी इना दे जड़ा कर लेने है पहली एस दा पूरा नाम की है दूजी एस नूँ फोल परम की लिखने है थर्ड एस वक्रे तौरते विए दी वीडियो है जड़ी 5S दे फॉर्मूले दी तौर दे शेर कान दी कोशिश करांगे अगली वीडियो दे विच आउन वाली सब्सक्राइब कोश्चन है जएक प्रति रोध कदी वोल्टेज अते इस विच वे रही तारा ग्यात है ता उस प्रति रोध कदा मान हेठांदी ते केड़े फार्मूले द्वारा निरता आर्थ कीता जानदा है कि किसे रिजिस्टेंस दे विचो वोल्टेज एजड़ी और करन टापन। पता कि के न चल रहा है वोल्टेज अपलाई किनी किती यह तर इस प्रति रोध के डिए वेली एंपके में कैलकुलेट करनी है आपि आर्फ लाधा फार्मूला है आर बरबर है वी वाई आई ओर यस्टेंस बरबर है वी वाई आई वी ते आई दी रेशन और या प्रती रोद बोले हैं दा सो ओम्स लौ दा फार्मूला है सिंपल सी ऑप्शन है जड़ी ए सही होएगी तुसी देख रहे होंगे कि ओम्स लौ दे कौस्टन काफी आया है सो ओम्स लौ चैंगी तरह तुसी पढ़ लेना है बेसिक लौ है next question है what is the name of the given symbol used for substation layout drawing so substation ते जड़ी layout drawing बढ़ोन है जड़ा symbol है चिन दितता होए यह अपड़ राइंग देविचे चिन है जड़ा कि अपरेटस देली जाके जंतर देली वर्त देया सो एह है circuit breaker with isolator साइड़ा ते दो switches लगया isolate का अंदली circuit नूँ वेच एक rectangular box है इदा मतलब circuit breaker सो एह है isolator circuit breaker with isolator सो एनू अपड़ाइंग देविचे यूज़ कार देया चिन नूँ एक परमानू दा एक electron dash कान होंदा है जबी आफ्षिन नगेटिव ली चार्ज़्य एक एक परमानू दा केड़ा ख नं होंदा है negatively charged एक उपर negative charge होंदा ता है बी ऑज़्य परणू की आनू की हिदा है इस तरह अज़े ज़े परमानू दी बथतर है वोदे सारे theory question कर लेने है विच satur land of transformer have more number of trans केडी सिप्लाइप्ट किता है सिप्लाइड्री नाम लिखता है ओडर कनेक्ट है सिप्लाइड्री कहल हूं है वड़ जदो सिप्लाइबर नहीं कोनेक्शन नहीं किता किसे इतरह दा एक वोल्टेज जएड़ जङ सुझ हएगी ऊह हम धी हा वाइंडी जदेगे विछ किसलों बोल्टेज अट गिलों ब्ली आ Mor आपा है एच भी वाइनिंग हाई वोल्टेज वाइनिंग बोल दे हैं जैडि साइड ते नंबर ओफ टरंज होंड गिया हूँ हाई वोल्टेज वाइनिंग होएगी सो इत्थे अपनों कॉच्छन पुछ ए एक ट्रांसफर्मर दी केडी वाइनिंग विच टरंज दी गिंती जादा हुंदी है सो अंडर्स्टूड है के हाई वोल्टेज वाइनिंग है जडियो दर नंबर ओफ टरंज जादा होंड गिया है सो भी ऑप्शनेड़ा सही उत्तर है नेक्स्ट वाट इस दा एफेक्टिव रिजिस्टेंस बिट्विन ए एंड वी ए ते वी दे विच एफ भाइडर वन प्लस आऔर्टू तोटल मेंग तर्एजस्टेंस बिट्विन डेया ऐस परलेण है कि inductive circuit दे विचे क्रान्ट आजड़ा voltage थो इन-phase, phase दे विच होंदा है, leading होंदा है, 180 degree opposite होंदा है, या lagging होंदा है, नेक्स्ट अठ्वंजमा question है, एक अंडरगराउंड केवल विच वैंडिंग, बैडिंग दे उपर, केवल नूं मेकैनिकल नुक्सान तब चॉन ली, अगला question है, अगला question है, अगला question है, अगला question है, प्रति रोध तापमान वदन ते, डैश काटदा है, बाददा है, जा स्थिर रहनदा है, जा बाददा नहीं, के रिजिस्टेंस हैड़ा, metallic register दा, temperature बाददा है, metallic resistance हैड़ी, ओहो, resistance जड़ी बाद दी है, तापमान बादद देना, अगला question है, किस केसम दी तारा, समय समय ते, अपने परिमान, magnitude नो जीरो तो, अधिक ताम ते, फिर जीरो तो, जीरो तक बादल दी है, ते, ते, सुनो नेमत अंदरालां ते, दोहरों दी है, केड़े केसम दी, जड़ी supply हों दी है, पल्सेटिंग DC वोल्टेज विचे, जेहा बरतारा वापरद है, उसनों बोल दे है, पल्सेटिंग DC, C option जड़ा सही उत्तराएगा, next question है, के 60 ohm देक रोध को विच्ट वोल्टेज ड्रॉप की होएगा, जेकर इसते द्वारा करंट 0.1 ampere है, ता एवी ohms लौ दा फामूला जड़ा इत्ते अपलाई होना है, V is equal to IR ते अधा उत्तराएगा, values पूट करके, 6V V दी calculate कानी है, value दुसी, next है, विजली circuit विचे ता आरानू मापन दे लिए केड़ा जंतर बरते जन्दा है, विजली करंट नू मापन दे लिए केड़ा जंतर बरते जन्दा है, एदे लए है M meter, M meter सही उत्तर है C option, voltage मापन दे जा, potential difference मापन दे लए भी पुच्छा गया सी, उदे ली volt meter, विजली ता राजा, विजली करंट मापन दे लिए M meter, next question है, किसे बिजलाई उपकार्ण देता, तू पेंड नू प्रिथवी करना क्यों जरूरी है, कि किसे भी metallic body है, किसे जन्तर दी, बिजली जन्तर दी, उनू अर्थ देनार जोडना क्यों जरूरी है, सो एह है, to eliminate possibility of electric shock के बिजली दे चाट के दिसवाव नानू, खतम कार्ण दे लिए अर्थिंग कर दे, अर्थिंग वाले पार्ट दे विचों है, C option है, जड़ा सही उत्तर है, चौन्ट मा question है, 1.5 ohm, डेड़ ओम प्रती रोध कली रांग कोड केड़ा होवेगा, सो एह है, resistance दी, जड़ी color coding है, उदे चो question आया है, सो डेड़ ओम दे लिए केड़ा color code बरते जाएगा, तुसी टेवल पूरा जाद कर लेने, एदे लिए जड़ी option हो सही है, brown, green, gold, एबखरे तो और तेड़ी color coding दी, एक वीडियो तो आदे लिए संजी कंदी कोशिश करांगे, ओन वाले समय दे विच्च, सो डेड़ी option एड़ा सही आएगा, डेड़ ओम दे लिए, brown color पहला होगा, फिर green color दी पट्टी होगी, रिजिस्टेंस दे उपर, फिर gold color एड़ी टॉलेंस है, ओदे लिए गोल्ड कलर जा सिल्वर होंद है, ता गोल्ड कलर लास्ट दे होगा, नेक्स्ट जदों दोसो ती वोल्ड मेंड स्प्लाई नल जोड़े हो, एक कलेक्टिक हीटर, साड़े साथ अंपियर करंट खिचता है, ता इस दे तत, जब एलिमेंट कह दिए, दा प्रति रोध किन्ना होगीगा, एड़ी ओम जलो दे उनसार, V is equals to IR, ता अपनो आर पता कर ना है, VYI, दोसो ती डिवाइड वाइड वाइज सेवन पॉइंट फाइव, कैलकुलेशन करके तो अड़ा, थर्टी पॉइंट सिक्स सेवन आएगा, सही उत्तरे दा आएगा, सो थर्टी पॉइंट सिक्स सेवन ओम, ए रिजिस्टेंस होएगा, उदे एलिमेंट दा, एक वांटी तीजनों मापन देली बारता है, वक्ख वखरे वीजली दे जड़े मापन वाले जंतर ने, उनना दियाँ वक्ख वखरे एग इसमाने, सो इन्टीगरेटिंग टाइप इंस्टुमेंट है, ओ, एदे चो एनर्जी मीटर है, अपने करांदे बिच अनर्जी मापदा वोल्टेज वाइनिंग द आ कोनेक्शाना उलटा कर दिता जान द है तो उच वोल्टेज जते का घौल्टेज वाइनिगा विज कार प्रेडित वोल्टेज है विच काल फेज विस्तापन डैश होएगा 180 डिगरी ते चेंज हो जाना दिया पिजिशन फेज एंगल ड़ा हो दा 180 डिगरी ते चेंज आ जाना तो पावर ट्रांसफोर्म अदिये connection उल्टे कर दिते जान। सो ए तुसी पावर ट्रांसफ़र्म दे कनेक्शन वाला टॉप्टिक पढ़ लेने नेक्स्ट है हेट लिखियां लिखियां समीकरना विचो केड़ा समीकरना ओम दे निजमना स्वांदत है देखो फिर ओम दे निजम देड़ा ओम दे लौदा जड़ा क्वास्चन आया वी जि की है मतलब फ्रिक्वेंसी दी युनिट की है फ्रिक्वेंसी केड़े युनिट दे विच मापी आंदी है स्वेदी सही उत्र है हर्ट्स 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 जड़े सही अंसर है फ्रिक्वेंसी दी युनिट की हुंदे है नेक्स्ट सत्र मैं जड़ा लास्ट करेंट किसनों क्या राइन कि जदों छोटे वैलियू दी कट वैली दा जड़ा करंट है वह ओ ऑफ दे विचों दी इन्सूलेशन दे लंग दा है ता उसनों पा बोल दें लेके मैं जड़ा इदा सही उत्र है नेक्स्ट पंजाबी ग्रमर देना स्वांद तो दूज्जा पाइट है जड़ा प्रेशन जड़े उस टाइम ते आए सी उन्हादा लेबल तुसी चेक कर साथ के के हो जे क्वास्टन है जड़े इस पेपर देविच पाएगे सी ता तुसी इस तरह प्रेशन है अपने आगले देव पर चुले देव पर गैस देव पर ता सही जड़ा बैस्ट क्रेक्ट अंसर है दा तभी होएगा रोटी बेलंट वाद तवे देव पर पाएजन दिया तब आजा तभी लिखा होए ता एए अप्शन दा सही है चखड शाब्द दा समान अर्थी शाब्द दा सो सो रहा सकते हैं पच्छक खड़ा गया तुफान आगया सो तुफान डी ऑफशन दा सही उत्तर है नेक्स्ट तीज्जा क्वेस्चन है जस्मीत काॉर पढ़ रहा है वाकविच किस तरह दी गलती है जस्मीत काॉर पढ़ रहा है ता इत्वे कि यह है अपा सई जे लिखना अब केड़ी लगेगी ओदे अनुसार व्याकरन पजाबी दे तुसी पढ़ लेना ता नाम अनुसार केरिया नार्स्वान दा जड़ा हो सही निहागा ए गलती है देविच सो ए आप्शन दी ए जड़ी विकलपा हो सही है चौथा प्रशन है चंगा काम कार्ण विच कोई डैश नहीं होंदी चंगा कार्ण विच चंगा काम कार्ण विच कोई शार्मसार नहीं होंदी रात नहीं होंदी जा लोड नहीं होंदी जा संग नहीं होंदी ता इदे विच पहला उत्तर है जड़ा संग चंगा काम कार्ण विच कोई संग नहीं होंदी यह आएगा नेक्स्ट के इस स्टेडी दिता है पंजमा क्वास्चन शेतों दास्ता के जड़े क्वास्चन ने तो आनों इक पैराग्राफ दिता है एनू पाड़न तो बाद बड़ा सिंपल ते सोख है तो इदे विच पहला प्रशन पुच्छाएगा कि किस स्याने दा कतना कि ओमर शोटी कला कॉशल सम्हां उडारूत जर्बा अनिश्चत ते निर्ने अखा होंदाए एदे उपर लिखा है हिपोक्रैटेस दा काथना है एधे लिखया गया कि हिपोक्रैटेस ना आदे सेणे ने अपनियां वयदिक कहां वतां तां." इस तरहां कहां सी हिई समाव डारूत यारबान इस्चते निर्णा उख़ां दैसो एथे सही उत्राइजडा हिप्पोक्राइटस आएजगा अधिरगा एक बार पेराग्राफ ना पढ़ते संज आवे ता दूसरी बार तुसी चंगी तरह संज़ के परलेना है ता बड़े सिंपल प्रेश्चन ने त गुद्रतने विज्ञानय ने अपने ने खुध आपने ताहसे पहरा दिवॉर्चाया और परोकत हाँ मित्री की है साही सर्लियृ की निष्मिंगा जीवन जिन्दगी के में जोनी है तो जीवन जा चेदा सही सिरले का इड़ा टाइटल है वो बनेगा जीवन विच परसानता ते सफलता किस तेदा आर्थ नहीं होंदी सो जीवन विच तो अनुखशाली होनी है सफलता तुसील प्राप्त कारनी है वो केड़ी चेज तेदा आर्थ नहीं होंदी स्थितियां ते परस्थितियां ते जातना ते समय ते सो परस्थितियां ने जड़ी आउनना ते आर्थ नहीं होंदी जीवन दे विच खुशाली जह एदा अन्दरला दोस्त अपन अंदरला पन अपन अपना अंदरला पैरै तहां इस प़ेराग्राफ दे अन्सार अपना अंदरला वैरी ऐ मनुक नहीं है सभी स्वांद नहीं है ता सभी इड़ा आप्शन के सभी स्वांद नहीं है सभी नहीं है पिजाबी ब्याकन दे विचो तुसी रवीज ने दी कार सकते हुआ है जे पराशन दे उत्तर देन देली रहास विच जाकड़ी में उसवाल वेख रही है वाक विच केड़ा शाव्द सही नहीं है सो वेख जिड़ा शाव्द है के पूरे बाक देविच शावद केड़ा गल्त है शावद सही नहीं है रहास विच जखड़ी में उस वाल वेख रही है ता इते लिखे है वेखी ता अपनों सही जड़ा आप्शने दी मिल रही है वेखी डी है वो दी उत्तरा जेगा तेरमा क्वास्टन है मुंडा स्कूल ज आप देज़ी है विशेशन की हिंदाए विशेशन दे रूप पढ़ना में दे रूप नाम दे वक्षब वक्रियां किसमा रूप तुसी करया दी है किसमा पजाबी वया करने विच्छ्छों मैं रिकमेंड करूंगा तो आनू के तुसी अठ्टमी जा दास पर दी किताब है वयाकरन दि पयाभी वयाकरन दी उच correspondence मिल जानगे ड्रक्त शाब्द दा समान अर्थδ शाब्द चुनो समान अर्थी साब्द दा टानियां पत्ते पनीरी या रुख स्वार वाहक क्डिन ने तिन स्वार्वाहक ने स्वार व्यंजन या गुर्मकी देघडे वक्कोबक्रे रूप ने वक्ष वक्षरे अक्षर ने किस्माने दुत ब्यांजन उसारे स्वारत उसी पाड़ लेने ता इते तिन आप्षन एड़ा सही है केड़ा शाब्द शोद है सूंदर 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 लिख्या है ता बीए आप्षन एड़ी ससे नू ऑंकड उपर टिप्पी ददार सई रूप है दा सुंदर दा ता इससी बीए आप्षन टेक करनी है सीता गा रही सी इस बाक विच किरिया शाब्द केड़े हन सो केड़े केड़े हन केड़े वाले शाब्द जित्तों पता लग रहे के कोई काम हो रहे है सो सीता गा रही जा गा रही सी सो जा रही सीता गा य कि ता इदे विच नाम है और तिन आप्षोनस दे विचे सी ता आया था ए जै आ, सी ते डी आफशन नहीं आए गा रही सी गौना भी किरिया है रही सी सा एक करिया है तो इत्वा जगा गा रही सी बी आफ्शनेडा सेहि Drop है एंग्रेजजी विच जनु मार्फीम पिजबी विच उसनु की कहा ज है सो एंग्रेजजी विचे मार्फीम दा मतलब पिजबी विच उस दा मतलब की है खंड-5-5 ता पावांश जिड़ा सेहि sudah है ये हे दुस्री पिजाब्बी दे जड़े वक् को भखरे रूपने वक् को भखरे जड़े शद़ानी किसमा ने हो पढ़ लेन है वाँग् Depot पढ़ लेन है अमानदार शाफ्दा द भार्षदी शाफ्दा दोसो उपकार बेईमान अचार दुरा पाताअ चार सो जड़ा इमान्दार शाबदा शाबस अ भी कौश्चिं नंबर कायओ टारश्च हो क्वरे वे उत्जत रहेए Hai ले गागमी यह की खास्षाबदे रहुँंख शाब्ट अर्छिक्थ К जन्नल्न में साहा लाग़ resources सब्सक्राइब तो सिर्फ पजाबी पाशा विच भी दितते होंगे उदा कोई इंगलिश रूप नाल बरबर नहीं दितता होएगा जी के और तो आड़ी ट्रेड दिना सब्सक्राइब ते इंगलिश दोनों लेंगे विचे दितते होंगे र travelers पेले question कि है पजयाब विचे ऐंगलो सिख जांगनो खत्म किता सो केड़ी सिजी ने दुज एंगलो सिख जांगनो खत्म कर देता सी जडी संदी नहींगलो सिक्वाओ जेड़ी सी बंद होगी सी ओसी लहौर दी संदी ट्रेटी ओफ लहौर दी संदी दिना कत्व है सी ए अफशन सही उत्र है अगला क्वेशन है हेट लिखी है नदियां विचों केड़ी नदी पार्त विच पंजाव राज विचों बाग दी है गोदावरी बैतरानी सतलोज महा नदी सो सतलोज नदी है जीड़ी सतलोज द्रयाय वह पंजाव दे विच्चों बाग दाए जो एदेच सी ओफशन है जीड़ी सही उत्रा जेगा चौत्था प्रेशन है जेंती डैम किस नदी ते बने होया है सो बनाया केड़ी नदीते गए जैनती डैं सुनेक नदीते सुनेक जड़ा एह आपशन है दा ओ त्व शही उत्तर आएगा पांजमा क्वेस्ट नहीं ने अ मरत्सर नुबसाया सी अमरत्सर दे बान्नी सी उसे गुरु राम दास जी एह आपशन है जड़ी एधे विच्छ सही विकल्प है गुरु रामदास जी सही उत्तराएगा सिख केड़े सिख गुरु सीड़े अमर्त सर देवाने सी गुरु रामदास जी शेमा प्रेशन है पार्त दे मशूर नितामा विच्छों किसनों पंजाबदा शेर कहा जन्द है मशूर जड़े परसिद नेता होएने पार् वह लाला ला जय पतन आजबा जिन्हों किया जन्द था दी option है जड़ी एधा सिय उत्तराएगा सत्मा प्रेशन है गुरु रांध सही ख्लाड फित्तरufficient गुरु रामदाश जिख गुरु रिपी विच्छले लिपी सी गैणे से उत्तराएगा गुरु रांध विच्छत- नमा क्वास्टन है अलम्पियन वल्वीर सिंग केड़ी खेड़ विच परसिद्ध हस्ति संग पंजाब दे खडारी सी ओलंपियन वलवीर सिंग ता होकी दे ओपर सिद्ध खडारी सी के ता इदे विच बी ऑफ्शन है जड़ी सही उत्राएगा होकी दसमा प्रेशन है काला हे नस्थान अब ओहर पंजाब दे केड़े जिले विच स्तित है पंजाब दे पाजल का जिले सही उत्राएगा फाजल का जिले विच सेंचरी जड़ी ओंपेंदी है ता है नेक्स्ट इड़ दासमा क्वेस्टन सी का जी के ँड़ा तो सी एस पद्दर क्वेस्टन तैयारी कर सकते हो ताके तुसी आउन वाले जड़े कोई भी आई टी-आई लेवल दे जड़े एक्जाम में उनना देली तुसी सफलता पूर्वक अपना त्यारी करके सेलेक्शन है जड़ी करवा सकों और वाले टाइम देविच होजी है वीडियो तो आड़े ली त्यार करना दी कोशिश करांगे जे कोई तो आड़े बलों सुझा होबे तुसी चांडीडेट आइटीए पास कर चुके ने और आन वाले पेपरांदी त्यारी का रहे है लाइन मेन जया असिस्टेंट लाइन में पेपरांदी त्यारी का अ देविच रुज्ज़ह ने और अपलाई का दजा रहे ने सारे यांदे लाए बलों, मिल देयां अगली किसे नम वीडियो दिविट नमी जानकरी दिनल तरतक लित्वा दवात्वा थैंक यू गूद लुक अगें